तूफान में भीगते हुए नंदी सुरों को नहता का आचन में गया उस्ताजी नहीं मनें वगर नानी अपनी जिप पर अटल रहा हुए आफिर मासूल फुलवंदी ने उनका दिन जी पिले नानी की पना में और उस्ताजी की निग्रावी में फुलवंदी की साधना का आराम हुए कली खेल देए और देखते देखते चारो दिशाये उसके गुम्रों की चंचनाहट से गुण जुटे पुरूप और कला के सम्रावने के पेश्वा धर्बार में निमत्रिक करने के लिए साहुकार वोपा लायत उसकी हवेली में हाजिर हुए मगर भेस बदर कर जब फुलवंती को उनकी मरमग रहे रसिकता का पता चला तब उसने अपने मन की बात उनसे कह लिए मस्तानी बाई के चरणों से पावन हुए पुना के धर्थी पर मुझे नाचना है गाना है अगर मुझे पुना जाना है तो इसलिए कि मैं मस्तानी के दरहीस पर माधा देखू शद्धा और भक्ती के फूल चड़ाँ खुब कहा वेटी अब वो दिन दूर नहीं जब श्रीमंत बाजिरा पेश्वा के यहां से तुम्हारे नाम रुका आएगा जब श्रीमंत बाज़ाँ जब श्रीमंत बाज़ाँ जब श्रीमंत बाज़ाँ कर दो यहां से टाना तुम्हारा आएगा ट्रीमंत बाज़ाँ कर दो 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 श्रीमन पेश्वा की ओर से गोपाल नहीं का स्वागत करता है आवा बेटी आवा बेटी तुँ याव इश्राम करो हम थोड़ी देर पश्चा दाते हैं तो क्या सावकार्व में तंदर शोड़ कर जाएंगे? नए खुलवन्ती मैफिल की व्यवस्ता की हमें जाती तोर पर निग्रानी कमी है यह मैफिल सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं हमारे लिए भी कुछ खास माने रखी है वो क्यो? इसलिए कि पेश्वा दर्वार में हमने दावा किया है कि आज तक दर्वार में जितनी भी नुत्यांगनावने हादरी दी हो उन सब से बढ़कर होगी खुलवन्ती गुरूप में, नुत्य में, गायन में तो दायरे खुलवन्ती हमारे रसिक्ता की आज एक तरह से परक वने वाली है आपने मेरे ले इतने सम्मान के शुद करें मुझे मिश्वास है कि आपका ये दावा से छोगा रहे बिल्कुल सचोगा रहे और गुलवन्ती पूना के रसिक्तों की दाद पाक है तुमें भी बड़ी कुशी हो इस बारे में मेरे बने शक है कुलवन्ती तुम तो पहलिया बुजाने लगी हो तुम इस नतीजे पर कैसे आप पहुंचे कि इस नगरी में कलाकारों का उचित सम्मान होता ही नहीं हम तो कहेंगे तुम चाहे दिल्ली से चंदावर तक दरबा सते कर चुके होगी लेकिन पेश्वा दरबार में तुम्हारी सीरत का संवाल होता अगर ऐसा होता तो आज रास्ते में एक सामण यो पुरो हिद के पांकी के सामने हमारा मेयान रोकाने जारा अैसा हो यह यह सकता ऐसा हुआ है सावकार और मज़े की बाद तो ये है कि वो पुरो ही दिन दाहरे अपने पालकी के सामने मशाले लिए चल रहा था तो क्या वो व्यंकडे शास्ते की पालकी थी? फो इसमें कोई गलती नहीं प्रवंती व्यमकरे शास्त से ऐसी हस्ती है은 जिनके सामने श्रीमन भी चुपते हैं वो साक्षाद वेदमूती है नयाissions अधर्म शास्त्य व्याकरन भी कितने शास्तों के वो गहले जानकार zijn चारों पीठों के शंकराचारे उनका संमान करते है इसलिए श्रीमन ने उने पालकी के सामने दिन में भी मशाल चलाने का सम्मान दिया है तो क्या मुझी सुरज के रोश्मी में दिखाई नहीं दिला ऐसी बात में यह प्रज़ती मशाल उनके पांडित्य की विद्वत्ता की निशानी है दर्वा से बक्षा वाएक सम्मान है जो श्रीमन की ओर से एक संकेथ है आदर्भा प्रकट करने वाद संकेथ सामकार कहीं उनकी तारिफ करते करते आप उने बूर्तों नहीं शारे है तुम बड़ी नटकट हो बनती लेकिन शास्त्री जी की योग्यता ही इतनी है मैम्यान की मूथी है छूरी? सहकार, हम तो अपने सुर्व से लोगों को भायल करते है क्या आपके शास्त्री में इतनी विद्वता नहीं कि वो सामने वाले को हरा सकी? उन्हें छूरी की क्यों ज़रूरत पड़ती है? वे छूरी दूसरों के लिए नहीं, खुब के लिए रखते हैं जब वे शास्त्रार्थ करने बढ़ते हैं तो छूरी निकालकर सामने चवकी पर रखते हैं और कहते हैं, अगर शास्त्रार्थ करते हार गया तो इस छूरी से अपनी जीप काट होंगा इतनी प्रखर है उनकी सुखते निश्ठा उनकी विद्वत्ता सबसे परे हैं तो आज की मेह फिल्म में ये महाशे तो पढ़ा रहेंगे ही विद्वत्त और आप कहे थे कि इस नगरी के लोग रसिक है मुझे तो यहां सारे विद्वत्ता के बुद्ध दिखाई देते हैं यू कहीं है ना कि आज मुझे तोता पंडितों के सामने नाशना है रसिकों के सामने नहीं तो बाते बना रहें में बड़ी चतुरो बाते मैं कहां बनाऊगी बाते तो आपको शाक्सरी पंडित बराएंगे हम तो ठहरे करें बस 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 फुल्वंती अब बातों के लिए समय नहीं है अब प्रतिक्षा है पाइल के जुनकार होगी तो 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 कि गर तो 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 मैं बातिंगे झाल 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 झाल